अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है, इस्तकबाल है आपका abrin academy में। आज हम आठवीं जमात का डे इलेवन का निसाब पढ़ने वाले हैं, तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। आज का हमारा पॉइंट है ज़ावियों की जोड़ियाँ। उसमें सबसे पहला ज़ाविया है मुत्सिला ज़ाविये। यहाँ पर एक शक्ल दी हुई है, इस शक्ल के अंदर ज़ाविया बी एम क्यू और ज़ाविया क्यू एम डी, इन दोनों ज़ावियों की शुआ एम क्यू ये एक साख मुश्तरक है। बी एम क्यू और क्यू एम डी, इन ज़ावियों में एम क्यू ये जो ज़िला है या ये ख़त या फिर साख जो है वो मुश्तरक है, एक जैसी है। और एम जो है तो ये नुक्ता दोनों ज़ावियों में कैसा है, मुश्तरक है। और जो नुक्ता मुश्तरक होता है उसको हम क्या कहते हैं, रासी नुक्ता कहते हैं। ठीक है, इन दोनों ज़ावियों के अंदरूनी हिस्से में एक भी नुक्ता मुश्तरक नहीं है और ये ज़ाविये एक दूसरे के बाजू में हैं। ऐसे ज़ावियों को मुत्सिला ज़ाविये कहते हैं। ज़ाविया बी एम क्यू और ज़ाविया क्यू एम डी। शर्त क्या है कि उनका रासी नुक्ता मुश्तरक होना चाहिए और उसमें एक साख या फिर एक ख़त जो है वो मुश्तरक होना चाहिए। यहाँ पर ख़त एम क्यू मुश्तरक है दोनों ज़ावियों में और इन दोनों ज़ावियों का रासी नुक्ता एम जो है वो भी मुश्तरक है और वो ज़ाविये एक दूसरे के बाजू में हैं। तो ऐसे ज़ावियों को हम क्या कहते हैं, मुत्सिला ज़ाविये कहते हैं। उसके बाद दूसरा ज़ाविया है मुतम्मिम ज़ाविये। तो जिन दो ज़ावियों की पैमाइशों का मजमुआ 180 दर्जा होता है वो एक दूसरे के मुतम्मिम ज़ाविये कहलाते हैं। दो ज़ावियों की पैमाइशों का मजमुआ 180 दर्जा होता है, वो ज़ाविये एक दूसरे के मुतम्मिम ज़ाविये कहलाते हैं। यहाँ ज़ाविया ए बी डी और ज़ाविया डी बी सी एक दूसरे के मुतम्मिम ज़ाविये हैं। क्यों हैं? क्योंकि इनकी पैमाइशों का मजमुआ कितना है, 180 दर्जा है। बिल्कुल इसी तरह मुकम्मला ज़ाविये, जिन दो ज़ावियों की पैमाइशों का मजमुआ नव्वद दर्जा होता है वो ज़ाविये एक दूसरे के मुकम्मला ज़ाविये कहलाते हैं। पिछले इसमें हमने पढ़ा 180 अगर मजमुआ है पैमाइशों का तो वो ज़ाविये एक दूसरे के मुतम्मिम ज़ाविये कहलाएंगे, और अगर पैमाइशों का मजमुआ नव्वद दर्जा है तो वो ज़ाविये एक दूसरे के मुकम्मला ज़ाविये कहलाएंगे। अब इस शक्ल के अंदर ज़ाविया पी क्यू एस और ज़ाविया एस क्यू आर एक दूसरे के मुकम्मला ज़ाविये है। ठीक है, इसी के ऊपर मिसाल है कि सत्तर दर्जा पैमाइश के ज़ाविये के मुकम्मला ज़ाविये की पैमाइश कितनी है। एक ज़ाविया सत्तर दर्जा दिया हुआ है तो उसका मुकम्मला ज़ाविया जो होगा उसकी पैमाइश कितनी होगी। अब हम जानते हैं, अभी हमने पढ़ा कि मुकम्मला ज़ाविये की पैमाइशों का मजमुआ कितना होता है, नव्वद दर्जा होता है। तो एक सत्तर है तो उसको मालूम करने के लिए हम दूसरा क्या फ़र्ज़ करेंगे, एक्स फ़र्ज़ करेंगे, और दोनों ज़ावियों की पैमाइशों का मजमुआ कितना होगा, नव्वद होगा। इसलिए सत्तर जमा एक्स बराबर क्या आ जाएगा, नव्वद आ जाएगा। ठीक है, अब हम तरफैन में से क्या करेंगे, सत्तर जो है तो वो तफरीक करेंगे, तो हमारी मसावत क्या बनेगी, सत्तर जमा एक्स तफरीक सत्तर बराबर नव्वद तफरीक सत्तर। बराबर के दाएं और बाएं जानिब हमने क्या किया, सत्तर जो है तो वो तफरीक किया, तो इधर सत्तर जमा और सत्तर तफरीक कट हो जाएगा, सिर्फ क्या बचेगा वहाँ पर, एक्स बचेगा, और बराबर के सीधे जानिब नव्वद में से सत्तर जाएगा तो कितना बचेगा, बीस बचेगा। तो इस तरह हमारा सत्तर दर्जा पैमाइश के मुकम्मला ज़ाविये की पैमाइश क्या होगी, बीस दर्जा होगी। दोनों को अगर तुम मिला दोगे तो कितना हो जाएगा, सत्तर जमा बीस नव्वद हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह कुछ और मिसालें हैं, इसको आप हल कीजिए। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।